हेलो स्टूडेंट्स, welcome और welcome back to my channel. आज हम class 11th hornbill book का चैप्टर नंबर 6 है The Browning Version, इसके एनसीईआरटी के Question and Answer को कवर करेंगे। और आज हम जो Question Answer कवर करेंगे वो आपके अंडरस्टैंडिंग द टेक्स्ट से लिए गए हैं। तो स्टूडेंट ये एग्जाम्स के पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट Question Answer है क्योंकि आपकी टेक्स्ट बुक के Question Answer है। तो क्वेश्चन है comment on the attitude shown by Taplow towards Crocker Harris, कि जो टैपलो ने मिस्टर क्रॉकर हैरिस की तरफ जो अपने एटीट्यूड दिखाया था उस पर आप कमेंट कीजिए। तो आंसर होगा Crocker Harris teaches Latin language to Taplow at his school, की जो मिस्टर क्रॉकर हैरिस हैं वो टैपलो के स्कूल में टैपलो को लैटिन लैंग्वेज सिखाते हैं। He is a discipline person, और वो एक बहुत ही अनुशासन प्रिय व्यक्ति हैं। Taplow still likes him very much, but at the same time he is very surprised by the fact that Mr. Crocker Harris does not like his praise at all. अब जो टैपलो है वो उन्हें बहुत ज़्यादा पसंद करता है, बेशक वो डिसिप्लिन में बहुत ज़्यादा सख्त है, अनुशासन प्रिय हैं और स्टूडेंट्स के साथ बहुत ही रूडली बिहेव करते हैं, लेकिन फिर भी टैपलो उन्हें बहुत पसंद करता है। लेकिन इसके साथ साथ सेम टाइम वो बहुत ज़्यादा सरप्राइज हो जाता है ये देख कर कि मिस्टर क्रॉकर हैरिस को बिल्कुल भी पसंद नहीं है कि जो स्टूडेंट्स हैं वो उनकी तारीफ़ करें, तो इस वजह से वो बड़ा आश्चर्यचकित भी साथ में रहता है। He doesn't have a very high opinion about Mister Crocker Harris as a teacher. अब मिस्टर क्रॉकर हैरिस को अगर वो एक व्यक्ति के रूप में देखता है तो उन्हें पसंद करता है, लेकिन एक टीचर के रूप में अगर उनको देखता है तो वो कोई बहुत ज़्यादा हाई ओपिनियन उनके लिए नहीं रखता। He feels that Harris is averse to the fact that students like him. अब वो ये भी सोचता है कि जो मिस्टर क्रॉकर हैरिस हैं वो जैसे स्टूडेंट्स हैं उनके जैसे उनके प्रति वो बड़े ही एक प्रतिकूल सा व्यवहार करता है, प्रतिकूल अपना वो रहता है, यानी कि स्टूडेंट से वो ज़्यादा घुलता मिलता नहीं है और बहुत ज़्यादा उनके साथ फ्रेंडली होने की कोशिश नहीं करता। He hates being popular among students, और इसके साथ साथ वो ये भी नफ़रत करता है कि वो स्टूडेंट्स के बीच में पॉपुलर बने, क्योंकि उसे ज़रूरत ही नहीं है पॉपुलर बनने के लिए। वो इसी वजह से स्टूडेंट्स के आगे पीछे नहीं घूमता, उनसे प्यार से बात नहीं करता, सिर्फ पॉइंट टू पॉइंट बात करता है और उसे सिर्फ और सिर्फ अपनी स्टडी से मतलब होता है। तो इसी वजह से वो अपने स्टूडेंट्स के बीच में पॉपुलर भी नहीं होना चाहता, इससे वो नफरत करता है। Taplow is respectful towards Mister Crocker Harris and likes him for his principles. अब जो मिस्टर टैपलो, जो मिस्टर क्रॉकर हैरिस हैं, टैपलो उनके प्रति बहुत ही ज़्यादा रिस्पेक्टफुल रहता है और उसके साथ साथ वो उनके प्रिंसिपल्स को बहुत ज़्यादा पसंद करता है। उसे ये लगता है कि इनका जो सिद्धांतवादी होना ही एक बहुत बड़ी बात है और इसी वजह से वो सभी स्टूडेंट्स के बीच में बड़ा ही एक लोकप्रिय व्यक्ति है।
He never responds the feelings shown by his students and remains shrivel. अब वो जो है अपने फीलिंग को अपने स्टूडेंट्स के प्रति बिल्कुल भी व्यक्त नहीं करता और बिल्कुल वो तटस्थ बना रहता है। He is a man of principles and keep the rules of the school. अब वो एक ऐसा इंसान है जो कि शायद रूल रेगुलेशन से ही बना हुआ है और स्कूल के पूरे तरह से रूल्स को वो अपने जारी रखता है, उन पर पूरी तरह से काम करता है। His students like him even after his strict behaviour. अब जो उसके स्टूडेंट है उसे बहुत ज़्यादा पसंद करते हैं, बेशक वो कितना ही स्ट्रिक्ट बिहेवियर उसका हो। His colleagues even Frank jealous him for the effect he has on the students. और अपने इसी नेचर की वजह से, अपनी इसी क्वालिटी की वजह से जो उसके कोलीग्स हैं और यहाँ तक कि जो मिस्टर फ्रैंक है वो भी एक साइंस टीचर है, वो भी उससे जेलसी फील करते हैं कि किस प्रकार से वो इतना स्ट्रिक्ट होने के बावजूद, इतना रूड व्यवहार करने के बावजूद स्टूडेंट्स पर अपना एक इम्पैक्ट छोड़ देता है। He is a strict but not a sadist that he seems to be. अब वो एक बहुत ज़्यादा स्ट्रिक्ट तो नज़र आता है लेकिन उसके साथ साथ वो सैडिस्ट नहीं है, यानी कि वो उत्प्रेरक नहीं है, बेफिजूल वो दूसरे लोगों को पीड़ा नहीं देता और इसी वजह से जो स्टूडेंट्स हैं उसे बहुत पसंद करते हैं उसके कुछ रूल्स रेगुलेशंस की वजह से कि वो एक अच्छे टीचर की गिनती में उनकी नज़र में आता है। तो क्वेश्चन नंबर सेकंड है, does Frank seems to encourage Taplow's comment on Crocker Harris. कि आपको ऐसा क्या लगा कि जो टैपलोज है जब वो मिस्टर क्रॉकर हैरिस पर कमेंट कर रहा था तो उसको वो उत्साहित कर रहा था मिस्टर फ्रैंक्स। तो आंसर होगा yes, Frank seems to encourage Taplow's comments on Crocker Harris, कि हाँ बिल्कुल जो फ्रैंक था वो उत्साहित कर रहा था टैपलो को जब वो क्रॉकर हैरिस के ऊपर कमेंट कर रहा था। He shows appreciation for Taplow's imitations of Mister Crocker Harris. अब वो एक बहुत ही ज़्यादा उत्साह, बहुत ही ज़्यादा उसको अप्रिशिएट करता हुआ नज़र आ रहा था जब वो मिस्टर क्रॉकर हैरिस के नकल उतार रहा था। तो एक तरह से जब वो उसको अप्रिशिएट कर रहा था तो इसका मतलब यही हुआ कि वो उसको बढ़ावा दे रहा था कि हाँ वो मिस्टर क्रॉकर हैरिस की जो नकल उतार रहा है वो बहुत अच्छा कर रहा है। Frank encourages Taplow to comment on Mister Crocker Harris by cleverly asking Taplow several questions. अब वो टैपलो को किस प्रकार से उत्साहित कर रहा था, वो जानबूझकर बड़ी चालाकी से कुछ ऐसे क्वेश्चन पूछ रहा था मिस्टर क्रॉकर हैरिस के ऊपर ताकि वो उनका जवाब दे और वो उसके एंजॉय कर सके। उसकी नकल उतार रहा था वो और वो उसे एंजॉय कर रहा था। He appreciated Taplow's imitations of Mister Crocker Harris and also ask him to repeat it. अब वो टैपलो की नकल पर बहुत ही ज़्यादा अप्रिशिएट करता था, इंजॉय करता था और उसके साथ साथ वो उसको ये भी कहता था कि हाँ हाँ एक बार और करके दिखाओ, तुम तो बहुत अच्छा कर रहे हो। तो इस प्रकार जो मिस्टर फ्रैंक थे वैसे ही उनका ही नेचर था कि वो जब कोई भी मिस्टर क्रॉकर हैरिस की बुराई करता था तो उसे बहुत अच्छा लगता था। तो यहाँ पर जब मिस्टर टैपलो जो है वो मिस्टर क्रॉकर हैरिस की बुराई करता है तो वो उसको बहुत ही ज़्यादा इंजॉय करता है, इंजॉय करने के साथ साथ उसको बढ़ावा भी वो देता है। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है, What do you gather about Crocker Harris from the play? कि आप इस प्ले से मिस्टर क्रॉकर हैरिस के लिए किस चीज़ को गैदर करते हैं, इकट्ठा करते हैं? तो आंसर होगा Crocker Harris is a middle age senior teacher in the school. अब जो मिस्टर क्रॉकर हैरिस हैं वो एक मिडिल एज के सीनियर टीचर हैं स्कूल में। Mister Harris teaches Latin to students. अब वो लैंग्वेज सिखाते हैं, फ्रेंच लैंग्वेज सिखाते हैं वो अपने स्टूडेंट्स को। He is a very strict teacher and enjoys an admirable command over his students. अब वो एक बहुत ही ज़्यादा स्ट्रिक्ट टीचर है और उसके साथ साथ वो जिस प्रकार से अपने स्टूडेंट्स के ऊपर एक कमांड रखते हैं, कमांड रखते हैं, वो बहुत ही ज़्यादा प्रशंसनीय है और इसके साथ साथ वो उसको इंजॉय भी करते हैं। उन्हें स्टूडेंट्स के ऊपर कमांड रखना बहुत ज़्यादा पसंद है। उन्हें नहीं लगता कि कोई भी स्टूडेंट्स जो है उनके रूल रेगुलेशन को तोड़े और क्लास में इधर से उधर भागता फिरे। उन्हें लगता है कि ये स्कूल है तो स्कूल में स्टूडेंट्स को बहुत ही स्ट्रिक्टनेस के साथ रहना चाहिए और उन्हें स्कूल के सभी रूल रेगुलेशंस को फॉलो भी करना चाहिए। तो इसलिए जब वो स्टूडेंट्स के ऊपर अपने कमांड्स को रखते हैं तो उन्हें बहुत पसंद आता है, उन्हें अच्छा लगता है कि उनके स्टूडेंट जो है स्ट्रिक्ट रहते हैं। Mister Harris is a teacher who would not compromise on the rules and regulations to suffice the sentiments of students. अब मिस्टर हैरिस एक ऐसे टीचर हैं जो कभी भी कंप्रोमाइज़ नहीं करते अपने स्कूल रूल और रेगुलेशन के जो कि स्कूल ने उन्हें दिए हैं। बिल्कुल भी वो स्टूडेंट्स के सेंटीमेंट का ध्यान नहीं रखते, उनकी भावुकता से उनको कोई लेना देना नहीं है। उन्हें नहीं लगता है कि स्टूडेंट्स उनके लिए क्या सोचते हैं क्या नहीं सोचते हैं, स्टूडेंट्स को कितनी तकलीफ़ होती है उनके रूल रेगुलेशन से, लेकिन वो तो कभी भी कंप्रोमाइज़ नहीं करेंगे अपने रूल रेगुलेशंस के साथ। He is not a sadist, वो एक उत्पीड़क नहीं है, but strict in the performance of his duties, लेकिन वो अपने कर्तव्यों का पालन करने के लिए एकदम स्ट्रिक्ट रहते हैं। Even on his last day at school when he is over busy in own affairs, he does not neglect his duty towards students. यहाँ तक कि जब स्कूल की छुट्टियों का बिल्कुल लास्ट दिन होता है, जब स्कूल ने बंद होना होता है या टर्म्स का लास्ट दिन होता है, तब भी बेशक उनके खुद के चाहे कितने भी पर्सनल कार्य रुके हुए हों, लेकिन वो अपनी ड्यूटी को निगलेक्ट नहीं करते जो कि उनके स्टूडेंट्स के लिए बनाई गई है। इस प्रकार जो मिस्टर क्रॉकर हैरिस हैं वो एक बहुत ही प्रशंसनीय टीचर के रूप में हमारे सामने आते हैं। वो स्ट्रिक्ट है, रूल रेगुलेशन को फॉलो करते हैं, स्टूडेंट्स के सेंटिमेंट्स का ध्यान नहीं रखते, उन्हें सिर्फ स्टूडेंट्स से अच्छी पढ़ाई से मतलब है और साथ ही साथ वो स्कूल के सारे रूल रेगुलेशंस को बहुत अच्छे से फॉलो करते हैं और अपने पर्सनल अफेयर्स को भी भूल जाते हैं अपनी स्कूल की ड्यूटीज़ को निभाने में। तो स्टूडेंट उम्मीद है ये सभी आंसर आपको बहुत अच्छे से क्लियर हुए होंगे। वीडियो को लाइक कमेंट शेयर जरूर कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल को प्रेस कीजिए, ऑल पर हिट कीजिए ताकि आने वाला हर वैल्यूबल वीडियो आप तक पहुंचे। मिलते हैं हम आपसे अपने नेक्स्ट वीडियो में। Till then keep watching, stay connected. Thank you.